भारत में एक दिन में कोरोना वायरस के 9102 मरीज सामने आए जो बीते आठ महीनों में सबसे कम है नए मरीजों के साथ ही कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर 1,6,86,838 हो गई किंद्री स्वास्त मंत्राले के आंकलों के मुताबिक बीते 24 घंटे में 117 संक्रमितों की मौत हुई जो की 8 महीनों में सबसे कम संख्या है देश में कोरोना वायरस के कारण अब तक 1,53,587 मौते हो चुकी है भारत में 3 जून को एक दिन में 8,909 नयमामले सामने आये थे और 16 माई को 303 लोगों की मौत हुई थी स्वास्त मंत्राले के मुताबिक अब तक 1,3,45,985 लोग कोरोना वायरस से रिकवर हो चुके है रिकवर होने की राष्टी दर 96.9 प्रतिशत हो गई वही मृत्य उदर 1.4 चार प्रतिशत है देश में संक्रमन का इलाज करा रहे मरीजों की संख्या 1,77,206 है जो की कुल मामलों का 1.6 चार प्रतिशत है यह लगातार सात्वा दिन है जब संक्रमन का इलाज करा रहे मरीजों की संख्या 2,00,000 से कम है झाल झाल